Merchants का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Merchants जो है वो मर्चेंट का प्लूरल होता है, यानी कि एक से ज़्यादा मर्चेंट को हम Merchants कहते हैं। और मर्चेंट का अर्थ होता है दुकानदार, बनिया, व्यापारी, सौदागर, महाजन, ताजीर या व्यापारिक। तो एक से ज़्यादा दुकानदारों, बनियों, व्यापारियों, सौदागरों या महाजनों को हम Merchants कहते हैं। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि वेनिस कभी धनी व्यापारियों का शहर था, तो आप कहेंगे Venice was once a city of rich merchants. Venice was once a city of rich merchants. या अगर आप ये कहना चाहें कि अरब के व्यापारी पूरी दुनिया में अपना कारोबार कर रहे हैं, तो आप कहेंगे the merchants of Arab are doing their things all over the world. या अगर आप ये कहना चाहें कि पूंजी का बड़ा संकेंद्रण व्यापारियों के हाथ में था, तो आप कहेंगे large concentrations of capital were in the hands of merchants.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।